गुड मॉनिंग, गुड आफ्रनून, गुड इवनिंग फ्रेंड्स मेरा नाम है रोहित और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल English with Rohit इस चैनल पर हम आपके लिए लाते हैं मोटिवेशनल, एजुकेशनल and English learning वीडियो अगर आप इस चैनल पर बिल्कुल नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करें और कमेंट करके हमें ये बताना बिल्कुल न भूलें कि आपको ये वीडियो कैसी लगी तो आईए शुरुआत करते हैं मेरा नाम है रोहित और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल English with Rohit आज हम सीखने वाले हैं Future Perfect Continuous Tense वैसे तो Future Perfect Continuous Tense का यूज बहुत कम हो दर प्रैक्टिकल लाइफ में फिर भी हमें सीख लेना चाहिए 10-20% ही यूज हो दा इसका और दूसरी खासियत ये बात है जब भी Perfect Continuous Tense की बात करते हैं तो हम Since 4 का प्रयोग करते हैं Present में और Past में लेकिन Future Perfect Continuous Tense में आप From शब्द का प्रयोग करेंगे टाइम को दिखाने के लिए तो आईए सीखते हैं इस Tense की पैचान है रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे, खड़ा होगा, पढ़ा होगा, बैठा होगा, ठहरा होगा जो की As It Is The Same जैसे हमने सीखा था Present Continuous और Past Continuous में उसमें पैचान होती है रहा है, रही है, रहा था, रही थी क्योंकि Present मतलब रहा है, Past मतलब रहा था और अब Future आ गया तो इसमें हो गया रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे, खड़ा होगा, पढ़ा होगा, बैठा होगा, ठहरा होगा Friends, ये कुछ ऐसे शब्दें जो और किसी बुक में और किसी वीडियो में आपको सुनने को नहीं मिलेंगे Continue Stance में, तो प्लीज इन शब्दों को ध्यान से सीख लेना, ताकि आपसे इस टेंस में कोई गलती ना हो अगर structure की बात करें, तो will shall have के साथ हम been का प्रियोग करते है Negative में will shall not के बाद have been का प्रियोग करते है और interrogative में will shall को पहले लगा कर बात में subject के बाद have been का प्रियोग करते है example लेते हैं, वह कल सुबह से training ले रहा होगा यानि कि कल जो सुबह होगी तब से कोई training लेनी शुरू करेगा और उस समय वो training ले रहा होगा, start कर चुका होगा तो he will have been taking training from tomorrow morning यहाँ पर he हमारा subject है, ले रहा होगा, verb है, कल सुबह से हमारा time है training हमारा object है, तो अगर हम structure के साब से देखें, तो subject आया he, उसके बाद आएगा, will have been taking training from tomorrow morning क्योंकि यह future के समय को दिखाता है, इसलिए हम since for की जगा from का use करते हैं, अगर negative sentence बनाएं नहीं वाला तो केवल आपको third place पे not लगाना है, he will not have been taking training from tomorrow morning और interrogative में will को पहले लगा कर, will he have been taking training from tomorrow morning और negative interrogative में, will he not have been taking training from tomorrow morning लेकिन एक बात का ध्यान रखें, यहाँ पर कई बच्चों से गलती होती है not का लगाते समय और interrogative sentence बनाते समय मैंने एक और वीडियो में बताया अपनी कुछ वीडियो में कि जब भी आपकी helping verb एक शब्द से ज़्यादा होती है जैसे कि will shall plus have been यहाँ पर आपके तीन शब्द की तीन words की helping verb है तो जब भी इसके साथ negative sentence बनाएंगे आप तो ज्यान रखना है कि not बीच में लगाना है और जब भी आप interrogative sentence बनाएंगे तो will shall पहले लगाएंगे तो दोस्तो सब्सक्राइब करें शेयर करें इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इस वीडियो से फायता उठा सकें और नीचे comment करके हमें जुरूर बताएं कि इस वीडियो आपको कैसी लगी ताकि हम और मैनत करें और better वीडियो आपके लिए लाते रहें तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं एक नई वीडियो में नई energy और नई जोस्त के साथ thanks for watching, bye bye